इस question में के रहा है कि एक circular coil consider करना है हमें जिसमें इक constant current हो आई और वो एक magnetic dipole form कर रहे है ठीक फिर के रहा है the magnetic flux through the infinite plane that contains the circular coil and excluding the circular coil area is given by 5i मतलब हमें एक infinite plane मानना है और उसी plane के अंदर हमें क्या मानना है उस coil को मानना है ठीक ना उसी plane के अलों उसी plane पे circular coil है और उसके coil के एरिया को ठोड़के उसके बाहर जो फ्लक्स पास कर रही है वह फाइल हाई ठीक ना कोईल के एरिया को छोड़के बाहर वाले सब्सक्राइब इस जिवन वालेंगे उस तर्फिलर कोईल से जो पास कर रहा है वह फाइन तो कौन सा उप्सन इन में से प्रेक्ट है आप देखा सब्से पहले प्लें मालें तो अब इसकी में उनके लोख बातबर इसकी में वालें अब यह सब्सक्राइब विल्च निचलेगी वो नुच से निचलते इसकी अंदर बूच जाएगए यह जो magnetic field line से dotted वाला वो plane के अंदर वाज है किलना plane के पीछे के तरफ ऐसे लिए यह हो जाएगा यह हो जाएगा अब देखें इसमें के इस प्रकुलर कोईल से जितनी लाइस निकल रही है क्या उतनी लाइस प्लेन में जा रही है तो इस प्लेन में जा रही है मतलब अगर मैं एक सर्कुलर कोईल यहां मानने हो जाएगी इससे जितनी मैंटनिक फीड़ लाइस कंपलें के इससे निकले duy बॉर्ड में जाएगी जितनी यहां से निकलेगी बॉर्ड में जाएगी वो चारो तरफ गलें वोड़ में घुश जाए तो इसका मतब इसे जितनी फ्लक्स बाहर आ रही है बोड़ के अंदर भी तो उतनी जा रही है ना क्लिया ना यहां पर एलेशन गया बनेगा फाइनमाट इकोल टू माइनस फाइए जितनी इसे फ्लक्स बाहर की तरफ ऐसे आ रही है उतनी ही इस पॉइल को छोड़ देना है उतनी अंदर हो जा रही है तो ऑप्शन कि अग्युक्त